सुबह उड़ते ही आपको चाय पिने के आदत होगी ही अगर बात करें पूरे भारत के तो पूरे भारत में से 80% लोग ऐसे हैं जो चाय को पिए बिगर रहने सकते वहीं आपको बिना चाय पिए तो यह जैसे चैन ही नहीं पड़ता लेकिन आपको बता दे कि अगर आप भी रोज सुबह उड़कर चाय पिते हो तो यह आपके लिए बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है चाय जो यूरोप और अमरिका जैसे देशों में रहने वाले लोगों के लिए सही है कि तो गर्म देशों में रहने वाले वेक्तियों के लिए चाय जहर के समान है गर्म देशों में रहने वाले लोगों के पेट में अमलिय याने की एसिडिक की मातरा पहले ही अधिक होती है और अब चाय पीने से वो और भी बढ़ जाती है इसके अकारण पेट में जलन और सीने में जलन जैसे बिमारिया होती है उसके साथ चाय में उपयों की गई चीनी तो आपको बिमारी बना देती है सुगर दिल की बिमारिया बढ़ाती है और ब्लड प्रेसर की बिमारिया होने का खत्रा बढ़ जाता है आप एक प्रयोग भी कीजिए कि जब चाय पी ले तो अपना blood pressure ना पे सुगर को भी ना पे चाय पीने के नुकसान इतने भहेंकर है कि आप साइद चाय पीना खुद ही छोड़ दोगे यूरोप में तो चाय के अंदर ये सफिद चीनी और दूद नहीं डालते लेकिन वहां की चाय भी हरी पत्तिय वाली होती है बारत में काली चाय एक तरह का खुद है तो अब हम आपको चाय पीने के नुकसान के बारे में बता देते हैं तो पहला बड़ा नुकसान है वो पेट हो रहा है खराब जहां दूस्तो चाय पीने से आपका पेट पूरी तरह से खराब हो ज़रा है आपकी पाचन सकती खराब हो जाती है और साथ ही में पेट में तेजा बनना सुरू हो जाता है जो कि आपके सरीर के लिए बहुत ही खराब है दूसरी बड़ी समस्या है वो एक गैस की समस्या जहां दूस्तो गर्म देशों में चीनी की चाय पीने से गैस की समस्या होने लगती है वही अंबलिया होने की वज़त से आपके सरीर में ऐसी डिक की मातरा बढ़ जाती है और जो गैस और जलन करने लगती है जिसे कि आपके सीने में जलन पैदा होती है हाथ और पैरों में दर्द की वज़ा है चाय जियां दूस्तो तीसरा बड़ा नुकसान जो है हाथ और पैर की दर्द आपके हाथ पैर भी अगर बहुत दर्द करते है तो उसकी वज़ा चाय ही है चाय का असर हमारी हड़िया पर पड़ता है वह गलने लगती है और कम उम्र में ही दर्द सुनुग हो जाता है सोते वक्त दर्द होता है ये सब चाय की वज़े से होता है यहां दोस्तों अगर आपके भी सरीर में अगर दर्द होता है तो आप भी चाय को छोड़ दे तो दोस्तों अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो नीचे दिये गए सब्सक्राइब के बटन को दबा कर हमारी चैनल को सपोर्ट करना ना बूले